कि नमस्कार आज हम बनाएंगे रवा पड़ू सूजी का पड़ू बनाएंगे कि इसको आप चटनी के साथ सौर्प कर सकते हैं मैं दिखा रही हो आपको देखिए कैसे कितना सौप्ट बना है और अंदर से भी बहुत अच्छा पक गया है इसके लिए हमें सामान चाहिए सूजी रवा 200 ग्राम दही एक बाउल धनिया पत्ता हरी मिर्स दो प्याज एक नमक स्वादानसर बेकिंग सुड़ा एक टीस्पून और गाजर एक चलिए देखते हैं इसको बनाने का तरीका एक बाउल में मैंने ले लिया है सूजी जो है आप को भूना हुआ नहीं कच्चा सूजी लेना है अगा शूजी को भूना नहीं आपको इसमें हम दही मिला देंगे एक बाउल उसके बाद हमें मिक्स कर देना है इसको अभी हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते हुए इसको एक बेटर जैसा बना लेंगे इसको अच्छी तरह से अपको मिक्स कर लेना है अगर थोड़ा गाढ़ा हो गया है तो और थोड़ा पानी डाल दीजिए क्योंकि इसमें जो रवा है पानी अब्जर्ब करेगा इसलिए यह देखिए ऐसे इसको आपको बनाना है जैसे आप इडली बनाते हैं उसी टाइप का बनाना है अगर ज्यादा गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा पानी मिला लेजिए यह देखिए ऐसे ही कॉंसिस्टेंसी में आपको बनाना है जैसे इडली बेटर आपका घोल रहता है उसी कॉंसिस्टेंसी में आपको बनाना है और इसको आप 20 मिनिट के लिए धकन लगा के रख दीजिए इस मिनिट के बाद मैं खोल के देख रही हूं अभी देखिए सूजी हमारा फूल गया है अभी मैं इसमें डालूंगी धनिया पता कटा हुआ हरी मिर्च प्याज कटा हुआ और गाजर इन सारी चीजों को हम मिला लेंगे नमक एक चमाच या आपके स्वादानुसर नमक लीजिए और इसमें हम दालेंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा एक टीस्पून एक छोटा चमाच लेना है आपको और इसको इस बेटर को अच्छे तरह से मिक्स कर लीजिए अभी देखिए यह बला है पड्डू का सांचा सारे कट्री में हम थोड़ थोड़ा ओयल लगा लेंगे तेल डाल देंगे लगवग आपको एक से दो चमाच तेल डालना है और इसको हम फैला लेंगे अच्छी तरह चारो तरफ से कि हम इसमें भर देंगे हमारा जो बेटर था तो यह ओबर फूल आपको नहीं लेना है इसी तरीके से आप ले लीजिए थोड़ा सा हाप हाप रहना चाहिए क्योंकि यह पकने के बाद फूल जाता है तो आपको थोड़ा सा कम ही लेना है ओबर फूल नहीं करना है इसमें कि इस तरह से हम सारे भर लेंगे देखिए भरने के बाद आपको थोड़ा सा टैप करना है ताकि यह सेट हो जाए अभी मैंने ग्यास के उपर रख दिया है और धकन लगा दूंगी इस समय आप थोड़ा सा मीडियम आच रखे ग्यास को और लगभग 2-3 मिनिट के बाद हम देखेंगे खुल के यह नीचे की तरफ से पक गया है और इसको हम अच्छी तरह से एक चमत की सहायता से इसको हम प कि देखें इसी तरह से आपको सारे पड्डू को पलट लेना है कि देखें कि तरह अच्छा खुल गया है हमारा पड्डू है बिल्कुल हमारा जैसा उड़त की दाल और चावल का बनता है उसी तरीके से यह भी बनता है यह इंस्टांट है और बहुत जल्दी आपको जो प्राद भर भीगोना नहीं पड़ता फिर से हम पलट के धकन लगा देंगे दो से तिन मिट के लिए कि वे कि अभी दो तिन मिनिट हो चुका है मैं खोल के देख रही हूं कि पड़ू जो है दोनों तरफ से अच्छी तरह से अच्छा कलर आ गया है इसका देखिए ब्राउन ब्राउन कलर हो गया है दोनों तरफ से इसको हम सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे अभी आपका जो पड़ू है खाने के लिए रेडी है आप किसी भी चठनी के साथ या फिर सर्व कर सकते हैं देखिए कितना अच्छा अंदर से पक गया है एक बार जरूर बनाएए यह वाला हेल्दी रवा इस्टेंट पड़ू और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो स जरूर कर दिजिए और शेर करना बिल्कुल मद दिलिए थैंक्यू